Bihar के Vaishali से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। वहां पर लूट के इरादे से गहनों की दुकान में घुसे एक लुटेरे को उल्टे पांव लौटना पड़ गया। दरअसल उसने बंदूक की नोक पर दुकान को लूटना चाहा, लेकिन दुकानदार की हिम्मत ने उसकी इस कोशिश को नाकाम कर दिया। जिसकी गवाही दी वहां लगे सीसीटीवी कैमरे के फुटेज ने, जिसमें दिखा कि बदमाश दुकान में ग्राहक बनकर आया और मौका पाकर उसने अपने जेब से बंदूक निकाल ली। वो दुकानदारों को धमकाने की कोशिश में लगा रहा। उनमें एक ने उसकी तरफ झपट्टा मार दिया। जैसे ही वो लोग लुटेरे की तरफ बढ़े, उसके हाथ पांव फूल गए और वो वहां से भाग निकला। दोनों लोगों ने समझदारी दिखाते हुए पहले दुकान का शटर बंद किया ताकि किसी तरह का कोई नुकसान ना हो। इसके बाद उन लोगों ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई, जिसके बाद वहां पुलिस की एक टीम जांच के लिए पहुंच गई।